दिल्ली में समाजवादी पार्टी किसे करेगी समर्थन? दोस्तों, अगर आप चाहते मायावती देश की प्रधानमंत्री बने तो इस वीडियो को लाइक करें और वीडियो पूरा देखें। उम्मीदवारी नामांकन से पहले दिल्ली में सत्ताधारी am admi party और कांग्रेस के बीच राजनीतिक गठबंधन की लंबी कोशिश नाकाम होने के बाद अब सपा ने ऐलान किया है कि वह सात में से दो सीटों पर aap और बाकी पाँच सीटों पर बहुजन समाज पार्टी का समर्थन करेगी। लोकसभा चुनाव के पाँच चरण के चुनाव संपन्न हो चुके हैं और इस आम चुनाव में अब दो चरण ही बाकी हैं, जिसमें राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के साथ संसदीय सीटों पर भी मतदान कराया जाना है। दिल्ली में छठे चरण के तहत 12 मई को मतदान होना है और सभी राजनीतिक दलों ने चुनाव प्रचार तेज कर दिया है। उम्मीदवारी नामांकन से पहले दिल्ली में सत्तारूढ़ am admi party और कांग्रेस के बीच राजनीतिक गठबंधन की लंबी कोशिश नाकाम होने के बाद अब समाजवादी पार्टी सपा ने ऐलान किया है कि पार्टी सात में से दो सीटों पर am admi party और बाकी पाँच सीटों पर बहुजन समाज पार्टी का समर्थन करेगी। समाजवादी पार्टी ने सोमवार को कहा कि वह दिल्ली में बहुजन समाज पार्टी बसपा का और दो सीटों पर सत्तारूढ़ am admi party का भी समर्थन करेगी। सपा की दिल्ली इकाई के अध्यक्ष आर एस यादव ने कहा कि शीर्ष नेतृत्व के निर्देश के अनुसार दिल्ली में सपा कार्यकर्ता बसपा उम्मीदवारों के लिए काम करेंगे। आर एस यादव ने कहा कि हम नई दिल्ली और उत्तर पश्चिम दिल्ली आरक्षित सीटों पर aap उम्मीदवारों का भी समर्थन करेंगे क्योंकि बसपा ने वहां अपने उम्मीदवार नहीं उतारे हैं। बहुजन समाज पार्टी बसपा ने पूर्वी दिल्ली से संजय गहलोत, उत्तर पूर्वी दिल्ली से राजवीर सिंह, पश्चिम दिल्ली से सीता शरण, चांदनी चौक से शाहिद अली और दक्षिणी दिल्ली से सिद्धांत गौतम को चुनाव मैदान में उतारा है। दिल्ली में सत्ताधारी am admi party और कांग्रेस के बीच गठबंधन की अटकलें थीं, लेकिन कई दौर तक चली बातचीत का कोई नतीजा नहीं निकल सका। कांग्रेस जहां दिल्ली में चार से तीन के फॉर्मूले पर अड़ी थी, तो वहीं am admi party पाँच से दो के साथ साथ अन्य राज्यों में भी गठबंधन की बात कर रही थी, जिस पर कांग्रेस राजी नहीं हुई। दिल्ली में बारह मई को मतदान होना है।